तुम्हा एक बात कही थी कि कोई मरता है तो किसी ने प्रिश्ण करा कि गुलवरगा की कथा में कि माराज कोई मरता है तो पैसे फेके जाते हैं कोई मरता है तो फूल फेका जाता है मखाना फेका जाता है तो पैसे क्यों फेके जाते हैं ये समान क्यों फेका जाता है किसी की च तो पूरा फूला हुआ परिवार छोड़ कर गया है इसलिए राम नाम सत्त है तो पैसा क्यों भेका जाता है हमने का पैसा इसलिए भेका जाता है कि पूरी जिन्दगी जोड़ जोड़ के मर गी अब तेरे बाप में तब हो तो उठा के बता लिए नो नो बजे से दुकान खोलके बेटा था एक एक बारा बारा ग्यारा ग्यारा बज़ जाती पत्नी भोण तक लगाती घर आ जाओ दस बज रही है बस दो गिरहक निपता लूँ फिर आ रही है दो गिरहक निपता लूँ फिर आ रही है वो तो अच्छा है यमराज किसी के नहीं सुनता है नहीं तो तुम यमराज को भी के दो कुर्सी पे बेट जाओ आदे घंटे से चले गए तुम यमराज से भी के दो और यम्राज बोले आदे घंटे बाद आप तो चलो घर पे बेग रंग नूँ फिर चलता हूं घर गया फिर यम्राज ने का अप तो चलो इतने में पतनी ने बोल दिया यम्राज तुम बेटो तो सरी भी इनके खाना तो खालें अंदा पर चले जाए तो खाना वना हो गया कि हारा पड़ोख सी किन ले जा नी जोंग जाओ जाओ उत्ता में तो यम्राज भी सोचे अच्छा हुआ दादा निर्णा एक लिए खा गया एक लिए